हेलो बच्चों, आज हम जानेंगे वाटर कलर्स के नेम और ABCD को पढ़ना लिखना। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कलर्स के नेम। ये देखिए कौन सा कलर है? ब्राउन कलर है। ये कौन सा कलर है? ये है yellow colour, white colour, green colour. ये कौन सा कलर है? रेड कलर है। और देखिए ये कौन सा कलर है? ये है ऑरेंज कलर। तो आइए अब हम लोग ABCD में कलर को फिल करते हैं। तो बच्चों पहले क्या आता है? पहले आता है ए। तो आइए हम ए में कौन से कलर को फिल करेंगे? ऑरेंज कलर को। ए फॉर क्या होता है? ए फॉर होता है एप्पल। एप्पल मीन्स होता है सेब। क्या होता है एप्पल मीन्स? एप्पल मीन्स सेब होता है। ए के बाद क्या आता है? ए के बाद आता है बी। ये है रेड कलर। कौन सा कलर है? रेड कलर है। तो बी में हम करते हैं रेड कलर। बी फॉर क्या होता है? बी फॉर होता है बैग। बैग मीन्स होता है बस्ता। तो देखिए बी में रेड कलर फिल हो गया। बी के बाद क्या आता है? बी के बाद आता है सी और ये है ग्रीन कलर। तो सी में हम करते हैं ग्रीन कलर। सी फॉर होता है कैट। कैट मीन्स होती है बिल्ली। सी के बाद क्या आता है? सी के बाद आता है डी और ये है बच्चों व्हाइट कलर। तो डी में हम करेंगे व्हाइट कलर। डी फॉर होता है डॉग। डॉग मीन्स होता है कुत्ता। डी के बाद क्या आता है? डी के बाद आता है ई। ये है येलो कलर। कौन सा कलर है? येलो कलर है। तो ई में करते हैं येलो कलर। ई फॉर होता है एलिफेंट। एलिफेंट मीन्स होता है हाथी। ई के बाद क्या आता है बच्चों? ई के बाद आता है एफ और ये कौन सा कलर है? ब्राउन कलर। तो एफ में करते हैं ब्राउन कलर। एफ फॉर होता है फॉक्स। फॉक्स मीन्स होती है लोमड़ी। एफ के बाद आता है जी। ये है ऑरेंज कलर। जी फॉर क्या होता है? जी फॉर होता है गोट। गोट मीन्स होती है बकरी। क्या होती है गोट मीन्स? गोट मीन्स बकरी होती है। जी के बाद आता है एच। ये है देखिए रेड कलर। तो एच में करते हैं रेड कलर। एच फॉर होता है हॉर्स। हॉर्स मीन्स होता है घोड़ा। क्या होता है हॉर्स मीन्स? हॉर्स मीन्स घोड़ा होता है। एच के बाद आता है आई। क्या आता है? आई आता है। ये है देखिए ग्रीन कलर। आई फॉर होता है आइसक्रीम। आई के बाद क्या आता है? आई के बाद आता है जे। ये है देखिए व्हाइट कलर। तो व्हाइट कलर हम लोग जे में फिल करते हैं। जे फॉर होता है जेलीफिश। जे के बाद आता है के। ये है येलो कलर। के फॉर क्या होता है? के फॉर होता है किंग। किंग मीन्स होता है राजा। क्या होता है बच्चों? किंग मीन्स राजा होता है। के के बाद आता है एल।
ये है ब्राउन कलर। कौन सा कलर है? ब्राउन कलर। एल फॉर होता है लेमन। लेमन मीन्स होता है नींबू। एल के बाद आता है एम। तो आइए हम लोग एम में कौन से कलर को फिल करते हैं? ऑरेंज कलर को। एम फॉर क्या होता है? मंकी। मंकी मीन्स होता है बंदर। क्या होता है मंकी मीन्स? बंदर होता है। एम के बाद आता है एन और ये है रेड कलर। तो एन में करते हैं रेड कलर। एन फॉर होता है नट। नट मीन्स होता है नारियल। क्या होता है नट मीन्स? नट मीन्स नारियल होता है। एन के बाद क्या आता है? ओ आता है और ये है ग्रीन कलर। ओ फॉर होता है आउल। आउल मीन्स होता है उल्लू। ओ के बाद क्या आता है? ओ के बाद आता है पी। तो आइए हम पी में कौन से कलर को फिल करते हैं? व्हाइट कलर को। पी फॉर होता है पाइनएप्पल। पाइनएप्पल मीन्स होता है अनानास। पी के बाद आता है क्यू। क्यू में कौन से कलर को फिल करेंगे? येलो कलर को। क्यू फॉर क्या होता है बच्चों? क्यू फॉर होता है क्वेरल। क्वेरल मीन्स होती है गिलहरी। क्यू के बाद क्या आता है? आर आता है। तो आइए हम आर में करते हैं ब्राउन कलर। आर फॉर क्या होता है? रोज। रोज मीन्स होता है गुलाब। क्या होता है बच्चों रोज मीन्स? रोज मीन्स गुलाब होता है। तो देखिए आर में ब्राउन कलर फिल हो गया। आर के बाद आता है एस और ये है ऑरेंज कलर। एस फॉर होता है सन। सन मीन्स होता है सूरज। क्या होता है सन मीन्स? सूरज होता है। इसके बाद आता है टी। तो देखिए हम टी में करते हैं रेड कलर को। टी फॉर होता है टाइगर। टाइगर मीन्स होता है चीता। टी के बाद क्या आता है? यू आता है और ये है ग्रीन कलर। यू फॉर होता है अम्ब्रेला। अम्ब्रेला मीन्स होता है छाता। यू के बाद क्या आता है बच्चों? वी आता है। तो देखिए वी में हम करते हैं व्हाइट कलर। वी फॉर होता है वेजिटेबल। वेजिटेबल मीन्स होता है सब्जी। वी के बाद आता है डब्ल्यू। तो देखिए डब्ल्यू में हम कौन से कलर को करते हैं? येलो कलर को। डब्ल्यू फॉर क्या होता है? डब्ल्यू फॉर होता है वॉच। वॉच मीन्स होती है घड़ी। क्या होती है वॉच मीन्स? घड़ी होती है। डब्ल्यू के बाद आता है एक्स। ये है ब्राउन कलर। एक्स फॉर होता है Xmas tree. Xmas tree means होता है क्रिसमस ट्री। एक्स के बाद क्या आता है? वाई। और ये रहा ऑरेंज कलर। वाई फॉर होता है याट। याट मीन्स होता है नाव। क्या होता है याट मीन्स? याट मीन्स नाव होता है। वाई के बाद आता है जेड। ये है बच्चों रेड कलर। जेड फॉर होता है जिप। जिप मीन्स होती है चैन। क्या होती है जिप मीन्स? जिप मीन्स चैन होती है। तो बच्चों आप लोग भी ऐसे ही पढ़िए और आगे बढ़िए। ओके बच्चों, बाय बाय, थैंक यू।